प्यारे बच्चों, आज हम लोग नया चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं, फूड्स वी ईट। देखिए, <clears throat> आपने यहाँ क्वेश्चन मैंने आपके लिए दिया है, can anybody live without water? क्या दुनिया में कोई ऐसा आदमी भी है जो खाने के बिना जिंदा रह सकता है? कोई नहीं। कोई भी जो लिविंग थिंग है, चाहे वो इंसान हो, गाय हो, बकरी हो, कोई भी <clears throat> वो खाने के बिना जिंदा नहीं रह सकता। देखिए, हमारे जीवन की तीन सबसे बड़ी बेसिक नीड्स है, फूड, क्लॉथ, शेल्टर। तीन, फूड, क्लॉथ, शेल्टर। इसमें सबसे बड़ी जो बेसिक नीड है वो फूड है। क्यों? जिंदा रहने के लिए फूड एकदम ज़रूरी है। हमको फूड नहीं मिलेगा तो हम जिंदा ही नहीं रहेंगे। तो सबसे बड़ी बेसिक नीड हमारी फूड हो गई। क्यों ज़रूरी है? क्योंकि आप जो भी काम करते हैं, खेलते हैं, पढ़ते हैं या कोई सामान उठाते हैं, दौड़ते हैं, कोई भी काम करते हैं, कोई भी काम करने के लिए आपको एनर्जी की ज़रूरत होती है। और एनर्जी आपको कहाँ से मिलती है? एनर्जी हमको मिलती है फूड से। किससे मिलती है? फूड से मिलती है। और क्या करता है फूड? देखिए, फूड हमारे लिए बॉडी बिल्डिंग का काम करती है। यानी जब आप जन्म लिए थे तो इतने ही बड़े तो नहीं थे ना, आप तो बहुत छोटे थे, तो इतने बड़े कब से हो गए आप, कैसे हो गए? तो आपकी बॉडी ग्रो करती है, आपका ग्रोथ होता है, आपके मसल्स बनते हैं, आपका बोन मजबूत होता है, आपके शरीर में ब्लड बनता है। तो ये सारा जो चीज़ है ना, इसको हम कहते हैं कि हमारी बॉडी का ग्रोथ हो रहा है, यानी हमारी बॉडी बिल्ड हो रही है। तो ये खाना जो है वो हमारी बॉडी बिल्डिंग का काम भी करता है।
और क्या करता है food? Food हमको बीमारियों से प्रोटेक्ट करता है। तो क्या देखा आपने कि food is our first basic need. We can not live without food. To be alive food is must. जिंदा रहने के लिए खाना बिल्कुल ज़रूरी है। Without food we can not live, जिंदा ही नहीं रहेंगे। और आपने क्या और देखा कि food से हमको एक एनर्जी मिलती है, दूसरा food से हमारा बॉडी बिल्डिंग होता है, और तीसरा food हमको बीमारियों से प्रोटेक्ट करती है, बचाती है। तो तीन काम हो गए food के, energy, body building, protecting from diseases. Energy की देती है, हमारी बॉडी बिल्डिंग करती है और बीमारियों से बचाती है। तो ये food का तीन काम आपको समझ में आ गया होगा। तो इसका क्या मतलब कि food हमारे लाइफ से डायरेक्टली जुड़ा हुआ है। हमारा लाइफ और food एकदम जुड़े हैं। नो food no life, तो डायरेक्टली जुड़ा है ना। तो हमारा हेल्थ भी हमारे food से जुड़ा हुआ है। हमारा हेल्थ कैसा होगा, अच्छा होगा, ख़राब होगा, जैसा भी होगा, वो किस पर डिपेंड करता है? वो डिपेंड करता है food पर। अगर हम हेल्दी food लेंगे तो हम, हमारा हेल्थ अच्छा होगा। अगर हम अच्छा food नहीं लेंगे तो हमारा हेल्थ अच्छा नहीं होगा। ठीक है, तो क्या करना चाहिए हमको? हमको अपने food को लेकर बहुत केयरफुल होना चाहिए। क्या केयरफुल होना चाहिए भाई? हम कैसा खाना खा रहे हैं, किस तरह का खाना खा रहे हैं, फ्रेश है कि नहीं है, गंदा तो नहीं है, ठीक से पका तो है कि नहीं है। तो ये सारी चीज़ें हमको ध्यान में रखनी है। और food को लेकर हमको तीन बातें बहुत ध्यान रखनी है। तीन बातें। पहला, what to eat, क्या खाना है।
दूसरा, how to eat, कैसे खाना है। और तीसरा, when to eat, कब खाना है। तीन चीज़ें, what to eat, how to eat, when to eat. तो देखिए, मैंने आपके लिए लिख भी रखा है, what to eat, how to eat, when to eat. What to eat में क्या देखेंगे आप कि वो खाना फ्रेश है कि नहीं है, वो खाना हेल्दी है या नहीं है। फ्रेश फूड तो आपको समझ में आता है, ताज़ा बना हुआ खाना, ये तो आपको समझ में आ गया। लेकिन हेल्दी फूड से आप क्या मतलब समझते हैं? देखिए, फूड में ही अभी मैंने आपको बताया कि फूड हमको एनर्जी देती है, फूड हम हमारी बॉडी बिल्डिंग करती है, फूड हमको बीमारी से बचाती है, यह भी हम अभी अभी आपको बताए हैं। तो ये जो चीज़ें फूड के अंदर होती हैं, इनको हम फूड के न्यूट्रिएंट्स कहते हैं, पोषक तत्व। ऐसी चीज़ें फूड में जो हमारी बॉडी को पोषण करती हैं, हमारी बॉडी को पालती हैं, हमको एनर्जी देती हैं, हमारी बॉडी बिल्डिंग करती हैं, तो इनको हम न्यूट्रिएंट्स कहते हैं, पोषक तत्व कहते हैं। तो हमको ये देखना है कि जो खाना हम खा रहे हैं उसमें ये सारी चीज़ें हैं या नहीं हैं, ये सारी चीज़ें हमको देखना है। क्योंकि कुछ खाना हमको एनर्जी देती है, कुछ खाना ऐसा होता है जो हमारी बॉडी बिल्डिंग करती है, और कुछ खाना ऐसा होता है जो हमको बीमारियों से बचाती है। अब जैसे फल है, सब्जी है, ये हम हमको बीमारी से बचाती है। चावल है, गेहूं है, ये आलू है, ये सारी चीज़ें हमको एनर्जी देती हैं। दूध है, मछली है, अंडा है, दाल है, ये हमारी बॉडी बिल्डिंग करती हैं। तो देखना ये है कि हमारे फूड में वो सारी चीज़ें हैं या नहीं हैं। तो इस तरह का हमको बैलेंस्ड फूड खाना चाहिए। साथ में हमको फाइबर भी लेना चाहिए अपने फूड में। हमको सिर्फ दाल, चावल, रोटी, सब्जी और दूध, दही, ये सारी ही चीज़ें नहीं, बल्कि हमको सलाद भी लेना चाहिए साथ में। अब सलाद जैसे प्याज है, खीरा है, ककड़ी है, चुकंदर है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिससे हम सलाद तैयार करते हैं। तो सलाद में फाइबर होता है, ये फाइबर हमारे पेट को साफ रखता है। तो इस तरह का हेल्दी फूड हमको खाना चाहिए। उसके बाद आता है how to eat, कैसे खाना है। तो कैसे खाने में मतलब आप खाने के पहले हाथ धोइए बहुत अच्छे से। पहला चीज़, कभी भी बिना हाथ धोए खाना मत खाइए, तो हाथ धोइए। दूसरा क्या है, खाते समय बात मत कीजिए, बिल्कुल नहीं। तीसरी बात, छोटे-छोटे टुकड़े लेके खाइए।
चौथी बात, खाने को खूब चबाइए। ये चार बात आप याद रखिएगा। क्या? खाने के पहले हाथ खूब अच्छे से धोइए। दूसरा, खाने के समय बात मत कीजिए। तीसरा, छोटे छोटे टुकड़े लीजिए मुंह में। चौथा, खाने को खूब चबाइए। ठीक है, ये तो हो गया how to eat. तीसरा है when to eat. खाने का एक पर्टिकुलर समय होना चाहिए, ये नहीं कि जब मन आया तब खा लिए। आपका ब्रेकफास्ट का क्या टाइम है, आपका लंच का क्या टाइम है, आपका डिनर का क्या टाइम है, एक टाइम बनाइए और उसी समय खाइए। ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। ये अच्छा, दूसरी बात, ये नहीं कि खाना आज तुम्हारे पसंद का आ गया तो गले तक खा लिया आपने। ये आपको, आपके हेल्थ को, आपके स्टमक को गड़बड़ करेगा, आपको इनडाइजेशन हो सकता है। इसीलिए ये मत सोचिए कि आज खाना अच्छा बना है तो हम ओवर ईटिंग कर लें। ओवर ईटिंग से आपको बचना है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आप ध्यान रखिए कि आपको क्या खाना है, कैसे खाना है, कब खाना है, क्या खाने है, क्या खाना है। ये मैंने आपको बताया कि आप फ्रेश फूड खाइए और ऐसा फूड खाइए जिसमें आपके सारे न्यूट्रिएंट्स अवेलेबल हों। दाल, चावल, रोटी, सब्जी, फल, जो भी बाज़ार में सीजनल फल है, अगर आप बहुत महंगा फल नहीं खरीद सकते तो सीजनल फल भी तो बाज़ार में आते हैं, उसको खाइए आप। ठीक है, फल खाइए, दूध लीजिए, दही लीजिए, हाँ, सलाद खाइए, ये सारी चीज़ें। How to eat में मैंने आपको बताया कि खाने के पहले हाथ धोइए, खाने के समय बात मत कीजिए, छोटे छोटे टुकड़े मुंह में लीजिए और खाने को खूब चबाइए, ये मैंने आपको बताया। तो इतनी बातें I hope कि आपको समझ में आ गई होगी। कब खाना है ये मैंने आपको बताया। मैंने ये बताया कि खाने का एक पर्टिकुलर टाइम टेबल बना लीजिए, उसी समय खाइए। ये नहीं कि जब मन आ रहा है तब खा रहे हैं, हाँ, ऐसे आपका पेट गड़बड़ होगा। ठीक है, और इसके अलावा ऑयली और बहुत मसालेदार जो खाना है उससे आपको बचना चाहिए। बासी फूड मत खाइए, क्योंकि बासी फूड में वो क्या नाम है, जर्म्स हो सकते हैं, आपको बीमार कर सकते हैं। बाज़ार का खाना मत खाइए, क्योंकि आपको तो पता नहीं है ना कि ये कैसे बना है, किस चीज़ से बना है, बनाने वाला साफ सफाई से बनाया है कि नहीं, खाना परोसने वाले के हाथ में जर्म्स तो नहीं है, साफ सुथरा है कि नहीं, ये सारी चीज़ों को आपको ध्यान में रखना चाहिए। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.